Chanakya IAS current affair में आप सभी का स्वागत है। आज हम बात करने वाले हैं अग्निपथ योजना के बारे में। अग्निवीरों की शहादत पर राशि और सम्मान मिलने के क्या नियम होते हैं, परमानेंट जवानों के मुकाबले अग्निवीरों की सेवा शर्तों में क्या फ़र्क होता है, इन्हीं सब पर हम बात करेंगे। ये चर्चा में इसलिए भी है कि पंजाब के रहने वाले agniveer अमृतपाल सिंह की 11 अक्टूबर को जम्मू कश्मीर में ड्यूटी के दौरान मौत हो गई थी। उनके शव को प्राइवेट एंबुलेंस से गांव भेज दिया गया था और गार्ड ऑफ ऑनर नहीं दिया गया था। इसी तरीके से महाराष्ट्र के रहने वाले agniveer अक्षय लक्ष्मण गावटे की 22 अक्टूबर को सियाचिन में ड्यूटी के दौरान मौत हो गई थी। तो इस टॉपिक में सबसे पहले हम देखते हैं कि agniveer योजना क्या है और इसे क्यों शुरू किया गया है। सरकार ने 2022 में अग्निपथ योजना लॉन्च की। इसके तहत आर्मी, नेवी और एयरफोर्स में चार साल के लिए नौजवानों को कॉन्ट्रैक्ट पर भर्ती किया जाता है। चार साल में छः महीने की ट्रेनिंग भी शामिल है। चार साल बाद जवानों को उनकी कार्यक्षमता के आधार पर रेटिंग दी जाती है। इसी मेरिट के आधार पर 25 प्रतिशत अग्निवीरों को परमानेंट सर्विस में लिया जाएगा। बाकी लोग वापस सिविल दुनिया में जा सकते हैं। इस योजना में ऑफिसर रैंक के नीचे के सैनिकों की भर्ती होती है, यानी इनकी rank personnel below officer rank अर्थात पीबीओआर के तौर पर होगी। इन सैनिकों की रैंक सेवा में अभी होने वाली कमीशन ऑफिसर और नॉन कमीशन ऑफिसर की नियुक्ति से अलग होगी। साल में दो बार रैली के जरिए भर्ती की जाएगी। agniveer बनने के लिए साढ़े सत्रह साल से इक्कीस साल का होना जरूरी है। साथ ही कम से कम दसवीं पास होना भी जरूरी है। दसवीं पास भर्ती होने वाले अग्निवीरों को चार साल की सेवा पूरी करने के बाद बारहवीं के समकक्ष सर्टिफिकेट दिया जाएगा। वर्तमान में मेडिकल को छोड़कर हर कैडर में इस योजना के तहत भर्ती की जा रही है। इन्हें आर्मी, नेवी, वायुसेना कहीं भी तैनात किया जा सकता है। अग्निवीरों की सेवा कभी भी समाप्त की जा सकती है। चार साल के पहले सेवा नहीं छोड़ी जा सकती, लेकिन विशेष मामलों में सक्षम अधिकारी की अनुमति से ऐसा भी संभव है। सरकार का कहना है कि इस योजना से सिविल सोसाइटी के प्रतिभावान युवाओं को रोजगार मिलेगा और सेवारत सैनिकों की औसत आयु कम की जा सकेगी। सरकार का ये भी तर्क है कि नई पीढ़ी के आने से हमारी फोर्सेस तकनीकी रूप से समृद्ध होंगी और हमारे सुरक्षा बल आधुनिक होंगे। जब ये agniveer चार साल बाद सेवा खत्म करके सामाजिक जीवन में जाएंगे तो समाज को एक डिसिप्लिन और स्किल्ड यूथ की फौज मिलेगी। हालांकि कुछ एक्सपर्ट का ये भी मानना है कि सरकार ने ये योजना साल दर साल बढ़ते डिफेंस पेंशन अमाउंट को कम करने के लिए लॉन्च की है। नई परमानेंट भर्तियों के चलते हर साल सरकार पर पेंशन का बोझ बढ़ता जा रहा है।
अब हम बात करेंगे ड्यूटी पर अगर agniveer की मौत हो जाती है तो उनके परिजनों को कॉम्पनसेशन में क्या मिलता है। ड्यूटी के दौरान मौत होने पर सरकार सेवानिधि पैकेज और उस टाइम पीरियड में जो वेतन मिलता रहेगा वो देगी। उदाहरण के तौर पर अक्षय लक्ष्मण गावटे 30 दिसंबर 2022 agniveer भर्ती से सेना की तोपखाना रेजिमेंट में शामिल हुए थे। उन्होंने 9 महीने और 21 दिन तक सेना में सेवा की, लेकिन उनके परिजनों को पूरे 4 साल की सेवा अवधि का वेतन दिया जाएगा। अगर ड्यूटी के दौरान कोई agniveer विकलांग हो जाता है तो विकलांगता के स्तर के आधार पर मुआवजा दिया जाता है। अगर कोई agniveer शत प्रतिशत दिव्यांग हो जाता है तो उसे 44 लाख रुपए, पिचहत्तर प्रतिशत पर 25 लाख रुपए और 50 प्रतिशत दिव्यांग होने पर 15 लाख रुपए मिलते हैं। सेना ने जो अक्षय लक्ष्मण गावटे के लिए बयान जारी किए हैं उसके अनुसार अक्षय को बीमा के 48 लाख रुपए और अनुग्रह राशि के 44 लाख रुपए मिलेंगे। इसके अलावा सेवानिधि की राशि भी मिलेगी। जो 4 साल की नौकरी थी उसका वेतन भी दिया जाएगा, जो 13 लाख से ज्यादा की राशि होगी। वहीं सशस्त्र बल युद्ध हताहत कोष से शहीद जवान को 8 लाख रुपए, आर्मी वाइफ्स वेलफेयर एसोसिएशन की ओर से 30,000 की राशि दी जाएगी। इस तरह सब मिलाकर कुल राशि 1.13 करोड़ रुपए होगी। तो यहाँ पर सवाल ये उठता है कि जब जब अक्षय लक्ष्मण गावटे को सम्मान मिला है तो फिर पंजाब के अमृतपाल सिंह को क्यों नहीं मिला? 23 अक्टूबर को महाराष्ट्र के बुल्डाना जिले के पीपल गांव सराय गांव में अक्षय का राजकीय सम्मान के साथ अंतिम संस्कार किया गया। इससे पहले उनकी unit fire and fury forces ने अक्षय को सैन्य सम्मान के साथ विदाई भी दी। 10 दिन पहले पंजाब के agniveer अमृतपाल सिंह के अंतिम संस्कार के समय गार्ड ऑफ ऑनर नहीं दिया गया था। इससे काफी बवाल हुआ था। भारतीय सेना ने 15 अक्टूबर को एक बयान जारी किया कि agniveer अमृतपाल ने सुसाइड किया था, इसलिए नियमों के आधार पर उसे गार्ड ऑफ ऑनर नहीं दिया गया। खुद को पहुंचाई गई चोट से होने वाली मौत के मामले में यह सम्मान नहीं दिया जाता है। सेना ने कहा है कि वो अपने सैनिकों में इस आधार पर भेदभाव नहीं करती कि वे अग्निपथ योजना से पहले या बाद में सेना में शामिल हुए हैं। अब हम बात करेंगे कि परमानेंट जवान और agniveer को मिलने वाली सुविधाओं में कितना फर्क होता है। दोनों में सबसे बड़ा अंतर पेंशन का होता है। रिटायरमेंट के बाद परमानेंट सैनिक को हर महीने सेना की ओर से पेंशन मिलती है। वहीं 4 साल तक सेवा के बाद agniveer को कुछ नहीं मिलता। हाँ, इतना ज़रूर होगा कि 25% agniveer सेना में परमानेंट जॉब के लिए क्वालिफाइड होंगे, जिन्हें बाद में सारे बेनिफिट मिलेंगे।
युद्ध में हताहत होने की स्थिति में एक नियमित सैनिक के परिवार को उदारीकृत पारिवारिक पेंशन मिलती है, जो ताउम्र मिलने वाली सैलरी के बराबर होती है। इसी अमाउंट पर कोई इनकम टैक्स नहीं लगता है, जबकि agniveer का परिवार केवल 48 लाख रुपए की गैर अंशदायी बीमा राशि के लिए पात्र है। परमानेंट सैनिक को प्रतिवर्ष सेवा के लिए 15 दिन की ग्रेचुइटी भी मिलती है और 50 लाख का बीमा भी होता है। अगर कोई परमानेंट सैनिक किसी ऑपरेशन के दौरान विकलांग हो जाता है तो उनके ग्रेजुएशन लेवल तक के बच्चों को शिक्षा भत्ता दिया जाता है। अग्निवीरों को ऐसा कोई बेनिफिट नहीं मिलता है। आर्मी में एक सैनिक की शुरुआती सैलरी चालीस हजार रुपये प्रति माह होती है, जबकि अग्निवीरों को तीस हजार रुपये प्रति माह दिए जाते हैं। अगर agniveer ड्यूटी के दौरान विकलांग होता है तो उसे विकलांगता के स्तर के आधार पर मुआवजा राशि और चार साल में जितनी नौकरी बची है उसके आधार पर राशि का भुगतान होता है। वहीं परमानेंट सैनिक को पात्रता के आधार पर पेंशन और कई अन्य तरह के लाभ भी मिलते हैं। सैनिक के शहीदों की पत्नियों या परिजनों के लिए पुनर्वास महानिदेशालय कई योजनाएं चलाता है। उन्हें पेट्रोल पंप का आवंटन होता है। शहीद के परिजन को एलपीजी गैस एजेंसी लेने पर छूट मिलती है, लेकिन अग्निवीरों को ऐसी कोई योजना का लाभ नहीं मिलता है। इसके साथ ही आज का ये टॉपिक यहीं पर समाप्त होता है। हम फिर मिलेंगे एक नए विषय के साथ। आप हमारे यूट्यूब चैनल को लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर करें। धन्यवाद। Don't forget to like, share and subscribe to our channel and press the bell icon to never miss an update.